नमस्ते बच्चों। कक्षा दस, विषय गणित और प्रश्नावली अपनी चल रही है पाँच पॉइंट तीन समांतर श्रेणी। इसके जो नौ तक के क्वेश्चन है वो अपने हल कर चुके हैं और उससे आगे के जो क्वेश्चन है वो अपने हल करने हैं और इस वीडियो में अपने हल करेंगे। तो देखो अपने दसवें क्वेश्चन से शुरू करना है। दसवां क्वेश्चन क्या दे रखा है कि दर्शाइए कि A one A two A three and A N से एक एपी बनती है। एक एपी का क्या मतलब हुआ? समांतर श्रेणी बनती है और यदि ए एन नीचे दिए गए अनुसार ये है, ये अपने पास क्या है? ए एन है। तो अपने को क्या ज्ञात करना है? एपी लिखनी है और साथ में पंद्रह पदों का योग ज्ञात करना है दोनों के लिए। तो पहले अपने क्या करें? एपी निकाले, एपी <clears throat> निकाल के फिर सार्वंतर निकाल के फिर योग निकालेंगे, ठीक है? अब सबसे पहले अपने क्या निकालते हैं? एपी। एपी निकालने के लिए क्या करते हैं? तो देखो अपने पास क्या दे रखा है? ए एन दे रखा है तीन प्लस चार एन कि एन इक्वल्स टू यदि वन रख देंगे तो अपने पास कौन सा पद आ जाएगा? पहला पद। तो तीन प्लस चार गुना एक, तीन प्लस चार, पहला पद कितना आ गया? सात। इसी तरह दो रख देंगे तो दूसरा पद आ जाएगा। तो ए टू निकालेंगे तो तीन प्लस चार दूनी आठ तीय ग्यारह। फिर ए थ्री निकालोगे तो तीन प्लस चार तीय बारह बारह प्लस तीन पंद्रह। अब देखो सात में चार जोड़े ग्यारह ग्यारह में चार जोड़े पंद्रह तो अपने पास जो एपी होगी वो क्या होगी? सात, ग्यारह, पंद्रह, उन्नीस, डैश डैश डैश। अब देखो इस एपी का प्रथम पद क्या हुआ? इस एपी का प्रथम पद क्या हुआ? सात। प्रथम पद क्या हुआ? सात। और कितने पदों का योग निकालना है? पंद्रह। मतलब एन की वैल्यू पंद्रह है, ए की वैल्यू सात है, एन की वैल्यू पंद्रह है। सार्वंतर क्या होता है? दूसरे पद में से पहले पद को घटाना। अब देखो एस एन निकालना है तो एन बटा में two two A plus N minus one D, N बटा में टू यानी कि पंद्रह बटा में दो दो ए, दो गुना सात प्लस पंद्रह में से ए एक गया चौदह गुना डी चार, पंद्रह बटा में दो है, ठीक है। इधर से सात दूनी चौदह प्लस चौदह चौक है छप्पन, इन दोनों का योग करोगे तो छह चार दस, पंद्रह बटा में दो, पांच छह सात सत्तर, इसको किया पैंतीस, पैंतीस से इसको काट दिया तो अपने पास आ गया ये पांच सौ पच्चीस। कितना आ गया? पांच सौ पच्चीस। इसी तरह क्या करोगे, ये दूसरा क्वेश्चन हल करोगे। सबसे पहले ए वन निकालो, ए वन पांच एकम पांच, नौ में से पांच गए चार। ए टू निकालोगे तो नौ में से पांच दूनी दस गए तो क्या आ गया माइनस एक। ए थ्री निकालोगे तो नौ में से पंद्रह गए, पंद्रह गए तो माइनस के छह। देखो पहला पद क्या है चार, दूसरा पद माइनस एक, तीसरा पद माइनस छह, ठीक है। इसी प्रकार अगला पद फिर क्या होगा? माइनस ग्यारह। इसमें से माइनस पांच किए तो माइनस एक, माइनस पांच, फिर माइनस छह, फिर माइनस पांच ऐड किए तो माइनस ग्यारह। इस प्रकार ये चल रहा है। अब देखो प्रथम पद क्या है? चार, ठीक है। कितने पदों का योग निकालना है? पंद्रह पदों का। डी क्या होगा? दूसरे पद में से पहला पद घटाना है, दूसरा पद माइनस एक, उसमें से पहला पद घटाना है तो माइनस चार, कितना हो गया डी? माइनस पांच। तो S N equal to N बटा में two, two A plus N minus one D. N बटा में दो, पंद्रह बटा में दो, दो ए, दो चौके आठ, पंद्रह में से एक गया चौदह, डी की वैल्यू क्या है? माइनस पांच। पंद्रह बटा में दो, ये क्या हो गया? आठ माइनस चौदह पांच है सत्तर, आठ में से सत्तर में से आठ गए तो अपने पास क्या बचा? बासठ बचा, और वो भी किसका बचा? माइनस का। बासठ भी किसका बचा? माइनस का बचा। और इसको हल कर लेंगे तो अपने पास उत्तर आ जाएगा माइनस के चार सौ पैंसठ। ये उत्तर किस में आएगा? माइनस में आएगा। ये था अपना दसवां क्वेश्चन। इसके बाद देखो ग्यारहवां क्वेश्चन क्या दे रखा है? किसी एपी के प्रथम एन पदों का योग चार एन माइनस एन स्क्वायर है, तो इसका प्रथम पद क्या हुआ? एन पदों का योग दे रखा है, ठीक है। फिर उसे प्रथम पद पूछा है, प्रथम दो पदों का योग पूछा है, दूसरा पद क्या होगा? इसी प्रकार दस में व एन में पद ज्ञात करो। सबसे पहले अपने को क्या निकालनी है? समांतर श्रेणी निकालनी है। तो कैसे निकालेंगे समांतर श्रेणी? उसका प्रथम पद देखो, अपने को एन पदों का योग दे रखा है, क्या दे रखा है? चार एन माइनस एन स्क्वायर। अपने को प्रथम पद पूछा है तो प्रथम पद का योग का माने तो एन इक्वल टू वन रख दें, ठीक है। ये एस एन है तो एस वन क्या आ जाएगा? चार गुना एक माइनस एक का स्क्वायर, यानी कि चार माइनस एक बराबर तीन। प्रथम पद का योग मान लो, चाहे इसको क्या मान लो, प्रथम पद मान लो, क्योंकि जब समांतर श्रेणी शुरू होती है तीन पांच सात कुछ भी इस प्रकार, तो उसका प्रथम पद उसमें किसका योग होगा? किसी का भी नहीं होगा। उसका प्रथम पद और प्रथम पदों का योग क्या होगा? वही होगा। तो ए वन की प्रथम पद तो अपने पास क्या आ गया? तीन आ गया। अब देखो दो पदों का योग, तो इसके जगह दो रख दें तो चार गुना दो माइनस दो का स्क्वायर, चार दूनी आठ माइनस चार कितना आ गया? चार। दो पदों का योग आया है अपने पास चार। पहला पद कितना है? तीन है। दो पदों का योग का अर्थ होता है इन प्रथम दोनों पदों का योग, तीन और पांच आठ। प्रथम पद है अपने पास तीन, दो पदों का योग है अपने पास चार, उसमें से पहला पद घटा दोगे तो ये क्या आ जाएगा अपने पास? दूसरा पद। दूसरा पद क्या आया अपने पास? एक आया। इसने क्या पूछा था? प्रथम पद पूछा था, प्रथम दो पदों का योग पूछा था, तो दो पदों का योग कितना है? एस टू इक्वल टू चार। फिर पूछा था इसने दूसरा पद, तो दूसरा पद भी अपने पास कितना आ गया?
एक आ गया। अब इसने क्या पूछा है? इसी प्रकार दसवें व एन में पद ज्ञात करो। अब देखो, अपने पास प्रथम पद कितना है? तीन है। और दूसरा पद क्या है? एक है। तो सार्वंतर क्या आएगा? डी इक्वल टू दूसरे पद में से क्या करेंगे? पहले पद को घटा देंगे। तो अपने पास आ गया माइनस दो। ये अपने पास क्या आ गया? सार्वंतर। इसने क्या पूछा है? दसवां पद ज्ञात करना है। तो ए एन इक्वल टू ज्ञात करने का सूत्र क्या होता है? A plus N minus one D. प्रथम पद कितना है? तीन प्लस दसवां पद ज्ञात करना है तो दस में से एक गया नौ। डी कितना है? माइनस दो। तो तीन नौ दूनी अठारह और माइनस के पंद्रह। दसवां पद कितना आ गया अपने पास? माइनस का पंद्रह। अठारह में से तीन गए, नौ दूनी अठारह। अठारह में से तीन जाएँगे तो पंद्रह, ठीक है। अब अपने पास एनवा पद निकालना है तो एनवा पद ए प्लस ए एन निकालना है, A plus N minus one D, A कितना है तीन, एन माइनस वन डी कितना है माइनस दो, तो तीन इसको अंदर गुना करोगे तो माइनस दो एन प्लस दो, तो क्या हो गया पांच माइनस दो एन। एनवा पद क्या आ गया अपने पास, ये आ गया, दसवां पद ये आ गया, बाकी जो पूछे थे वो अपने पास ये आ गई। तो ये था अपना ग्यारहवां क्वेश्चन। इसी प्रकार इसी प्रकार अपने आगे का क्वेश्चन देखते हैं। बारहवां क्वेश्चन क्या दे रखा है? बारहवां क्वेश्चन कि ऐसे प्रथम चालीस धन पूर्णांकों का योग ज्ञात कीजिए जो छह से विभाज्य हो। प्रथम चालीस छह से विभाज्य हो मतलब छह का पाड़ा चलेगा। योग ज्ञात करना इस ध्यान से सुनो। चालीस धन पूर्णांक कौन सी जो छह से विभाज्य है? छह से विभाज्य मतलब छह का पहाड़ा, छह तीन अठारह, छह चौक चौबीस, ऐसे ऐसी। तो इसका प्रथम पद कितना हो गया? छह। सार्वंतर भी इसका कितना होगा? बारह में से छह गए छह, और एन कितना है? चालीस। एस एन ज्ञात करना है। एन बटा में दो, दो A plus N minus one D. N कितना है? चालीस बटा में दो, ए कितना है? छह, दो गुना छह, चालीस में से एक गए थर्टी नाइन। इसको क्या कर लोगे? हल कर लोगे। इसको क्या कर लोगे? हल कर लोगे। तो चालीस इसको काटा तो कितना आ गया? बीस, छह दूनी बारह, छह निम चौपन, चौका सलवसी पांच, छह तीन अठारह और पांच तेईस, ठीक है। दो सौ बीस गुना दो सौ छियालीस और इसको गुना करोगे तो अपने पास उनचास बीस, इनका योग कितना आ गया? उनचास बीस आ गया। लाइन को समझते ही क्वेश्चन हल, और यदि लाइन ही समझ में नहीं आई तो क्वेश्चन कैसे हल हो जाएगा। तो ये थे अपने बारह तक के क्वेश्चन। आगे के जो क्वेश्चन है वो अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।